नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर ग्राम ककोड़ा में जब निकल रहे थे तो हमें एक पंडित जी दिखे थे। यहाँ पर ठंड ठंड लग रही है, उन्हें ताप रहे हैं, अपनी ठंड दूर कर रहे हैं। तो पंडित जी आपका नाम क्या है?
मेरा नाम अनिल कुमार द्विवेदी है।
अच्छा, आयुष कुमार, अनिल कुमार द्विवेदी।
अनिल कुमार।
तो पंडित जी ये बताइए, यहाँ पर मैंने देखा कि झोपड़पट्टी पड़ी है, तो आप भी प्रधान रहे थे, तो आपने सरकार से कुछ मदद के लिए नहीं बोला इन लोगों?
ऑनलाइन हुए थे आवास, ऑनलाइन इनके नाम डलवा दिए गए थे, लेकिन पैसा नहीं मिल पाया।
हाँ,
वो सिस्टम ऑनलाइन का चलता रहा, पैसा नहीं मिल पाया। जो पुरानी लिस्ट थी, पुरानी ही लिस्ट से ही आवास नहीं, नाम नहीं कटे हैं, इन लोगों के नाम हैं।
पैसा नहीं ना, नाम कट गया उनका। अच्छा, नाम है।
आवासों की पात्रता सूची जो बनी थी उसमें नाम है, लेकिन पैसा ही नहीं दिया गया बाद में।
अच्छा, यानी सरकार से पैसा आया नहीं।
उस समय नहीं आया।
आप बता रहे थे कि खेतों के बारे में कुछ।
नई सूची से कहा। खेतों के बारे में तो ये है कि भैया अब क्या बताएं, एक खेत के लिए ये तीन तीन भाई हैं तो तीन तीन रखाते हैं, लेकिन तार तिब्बर चौवर तार लगा दो, उसके अलग फाड़ देती हैं, गैयाँ तोड़ देती हैं, हैलियाँ सब खाए जा रहे हैं। बहुत आदमी इतना परेशान है जिसका कोई जवाब नहीं। वो लाल आंखें पड़ जाती हैं नहीं देखो लड़का की।
अच्छा, गा- गायों से हैं?
गायों इतनी विकट परेशानी है, करीब करीब दो हज़ार गाय
ये हमारे यहाँ जंगल है, इसमें बहुत गाय है।
हैं?
जंगल है ये, जंगल में बहुत गाय है, कम से कम हज़ार गाय है
हाँ हाँ।
आदमी परेशान, इतना ज़्यादा परेशान है इस समय जिसका कोई।
जंगल में। अब वो रात में खाते, रात भर खाती है, कहाँ तक रखाएं।
सबसे बड़ी समस्या यहाँ गायों गायों को लेकर आ रही है कि गाय अगर सरकार थोड़ा कंट्रोल कर दे कैसे भी व्यवस्था। अच्छा, गौशाला की सरकार ने व्यवस्था की है, उसका क्या?
गौशाला की व्यवस्था, गौशाला का आदेश आया था, मैंने बनवाई थी। वहाँ साठ से सत्तर ही गाय उपयुक्त हैं रखने के लिए, इससे ज़्यादा नहीं रख सकते आप।
लेकिन लेकिन हजारों संख्या में।
अच्छा, हज़ारों की संख्या पब्लिक ने उनकी बिक्री बंद हो गई है, तो बछड़ा गाय हज़ारों की संख्या में छूट गए हैं।
सब यहीं छोड़ते हैं।
तो रात, पूरी रात लोग बैठते हैं एक एक खेत पे। भाई साहब ये हाल है कि एक एक खेत पे तीन तीन लोग रहते हैं लाठियाँ लेके, तार लगे हुए हैं, सब कुछ है, लेकिन भैया बहुत व्यवस्था भंग है। पब्लिक भाग जाई, दिल्ली भाग जाएंगे, जो रिक्शा चलावेंगे और कुछ होगा ही नहीं। एक बार सरकार और आ जाए ना तो ख़त्म सिस्टम खेती का खत्म।
हाँ, तो ये सर तो सर, सरकार ये बताइए सर, आप विधानसभा चुनाव आ चुके, तो इस बार आपके गांव में क्या, जब नेताजी आएंगे तो क्या समस्याएं रखेंगे आप?
नेताजी कौन नेताजी आवेंगे?
कोई भी एक पार्टी से नेता आए तो क्या समस्या रखोगे आप? सबसे पहले तो गाय की समस्या रखोगे आप।
पार्टी पार्टी के जो नेताजी होंगे वे जाएंगे, या तो आपके वो हैं कोटेदार हैं, या फिर जो दलाल किस्म के लोग हैं जो उनकी चपर गुलामी करता रहता, आगे पीछे घूमत रहता, उनके पास जाएंगे। आम पब्लिक के पास ये नहीं जाते।
अच्छा,
हाँ, आम पब्लिक मैं से कहूँ से पूछो जिनके पास कोई आए विधायक या कोई वहाँ जाता है, वहाँ जाते हैं जो चिकने चेहरा होता।
तो हाँ सही बात। तो ए, पंडित जी आपको इस बार क्या लग रहा है? आज उत्तर प्रदेश में जो माहौल है जो तो अखिलेश का है, अखिलेश जिस तरीके से रैली कर रहे हैं, उन्होंने दमखम दिखाया है, उन्होंने कहा कि हम पूरे उत्तर प्रदेश में 400 सीटें जीतने जा रहे हैं, तो क्या उनके दावे में कोई दम लगती है क्या अखिलेश सरकार, अखिलेश यादव जी के?
बिल्कुल भाई साहब, दावे में दम है उनके पूरे पूरी, क्योंकि आदमी इनसे परेशान ज़्यादा है। एक तो वही सिस्टम है यहाँ, अब हमारे गांव का कोटा कहाँ चार किलोमीटर दूरी पे एक गांव में धोकन नगला में है।
अच्छा।
लेडीज़ों के नाम से सब कार्ड बना रखे हैं, ऑनलाइन सिस्टम है।
हाँ।
एक बार गई नहीं अंगूठा नहीं आया, फिंगरप्रिंट नहीं आई, चली आई।
हाँ।
आज सिस्टम नहीं चल रहा है, चली आई। पूरे दिन मैं तो यहाँ बैठा रहता हूँ, पूरे दिन देखता हूँ, लड़कियाँ हैं, लेडीज़ हैं, भागती रहती हैं। तो ये भी नेतागिरी है। अब विधायक को या उन्हें ये चाहिए कि गांव का कोटा राशन की दुकान जो है गांव में होनी चाहिए, बच्चों को लेडीज़ों को सुविधा हो उसमें लेने जाने की। अच्छा, फिर वो देते भी नहीं, पाँच किलो की कटौती कर लेते हैं और तमाम ऐसी समस्याएं। पब्लिक किससे गए, किससे गए पब्लिक, और सुनने वाला कोई है नहीं।
तीन किलो कम मिलता है तोल में।
अच्छा, तो जो आपने अंबेडकर पार्क की बात कर रहे थे उसमें सरकार ने कोई मदद नहीं की?
अंबेडकर पार्क ऐसा है, हमारे गांव में जाटव समाज करीब बारह सौ वोटर है लगभग।
अच्छा। हम्म।
तो इन लोगों ने अभी जो है पैसा कुछ इकट्ठा करके और जो है मोहल्ले से अपने से, और कुछ किसी ने दे दिया दे दिया, तो वो थोड़ी सी बाउंड्री कर ली है, दस बारह हज़ार ईंट लगा ली है इनने। बाकी सरकार से आ, मेरी जानकारी में कोई अनुदान यहाँ के लिए नहीं मिला है।
यानी गांव गांव की जो धनराशि है उसी के ऊपर ये अंबेडकर पार्क।
हाँ, गांव के मोहल्ले के लोगों ने, उन्हीं के समाज के लोगों ने, कुछ और लोगों ने जिसके पास पहुंच गए तो उनने जो है थोड़ा बहुत दे दिया। इस तरीके से उनने बाउंड्री करवा ली है, क्योंकि वहाँ गंदगी रहती थी। तो जो है
अच्छा, मुख्य समस्या यहाँ ज़्यादातर इस इलाके में देख रहा है गायों को लेकर।
मुख्य समस्या हमारे गांव में गायों को लेके है, कोटे को लेके, कोटे को लेके ये समस्या है।
चार किलोमीटर दूर महिलाएं जाती हैं।
महिलाएं जाती हैं, जंगल बीच में पड़ता है, अभी सर्दी में, बारिश में, गर्मी में भाग रही हैं, तो इतनी ये व्यवस्था बहुत ख़राब है। जिस गांव का राशन डीलर है उसी गांव के वहीं मतलब जो है राशन कार्ड होना चाहिए। राशन डीलर आपने चार किलोमीटर दूर भेज दिया। अब कुछ लोग जिंसी नगला, हमारा एक गांव पड़ता है ग्राम पंचायत का जिंसी नगला, जिंसी नगला के लोग गरौलिया जाते हैं छः किलोमीटर पैदल चल के, और महिलाओं के नाम से अधिकतर राशन कार्ड। आप समझिए भाई साहब क्या समस्या हो सकती है।